Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। हम बात करने वाले हैं तियालीसवें आसियान शिखर सम्मेलन के बारे में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Indonesia के Jakarta में आसियान india समिट में शामिल हुए और तियालीसवें शिखर सम्मेलन को PM Modi ने संबोधित भी किया। अब हम बात करेंगे संबोधन के बारे में। इस दौरान पीएम ने अपने पाँच मिनट के संबोधन में कहा कि 21वीं सदी एशिया की सदी है। One earth one family one future हमारा मंत्र है। पीएम ने आगे कहा कि भारत के इंडो पैसिफिक इनिशिएटिव में भी आसियान का प्रमुख स्थान है। आसियान भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी का केंद्रीय स्तंभ है। आज वैश्विक अनिश्चितताओं के माहौल में हमारे आपसी सहयोग में वृद्धि हो रही है। हमारी साझेदारी चौथे दशक में प्रवेश कर रही है। इस समिट के शानदार आयोजन के लिए मैं राष्ट्रपति विडोडो का अभिनंदन करता हूँ। ASEAN summit की अध्यक्षता के लिए उन्हें बहुत बहुत बधाई। PM Modi ने आगे कहा कि पिछले साल हमने भारत आसियान मित्रता दिवस मनाया था और इसे व्यापक रणनीतिक साझेदारी का रूप दिया और आज हमारी साझेदारी चौथे दशक में प्रवेश कर रही है। Jakarta में आसियान भारत शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि आसियान भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी का स्तंभ है। भारत आसियान की पहली वार्ता की अगर बात करें तो आसियान देश इस तरह की बैठक भारत के अलावा जापान, ऑस्ट्रेलिया, चीन और अमेरिका के साथ करता है। भारत और आसियान देशों के बीच वर्ष उन्नीस सौ बानवे से ही वार्ता की शुरुआत हुई थी, लेकिन वर्ष 2002 में शीर्ष नेताओं के स्तर पर सालाना बैठक का फैसला किया गया। वर्ष 2012 में दोनों ने रणनीतिक साझेदारी घोषित की, जिसे वर्ष 2022 में विशेष रणनीतिक साझेदारी में तब्दील कर दिया गया। इसमें प्रधानमंत्री ने दिल्ली से दिल्ली का मंत्र दिया। इसके बाद Indonesia में ईस्ट एशिया समिट की बैठक भी हुई। इसमें पीएम ने एक्ट ईस्ट इन एक्शन के तहत तिमोर लेस्ते में भारतीय दूतावास खोलने की घोषणा की। इसके लिए उन्होंने दिल्ली से दिल्ली का स्लोगन दिया। दरअसल तिमोर लेस्ते की राजधानी का नाम दिल्ली है। इससे पहले Jakarta पहुंचने पर पीएम का पारंपरिक अंदाज में स्वागत किया गया। PM Modi के साथ विदेश मंत्री एस जयशंकर भी ASEAN summit में शामिल हुए हैं। अब हम बात करेंगे इस सम्मेलन के बारे में। प्रधानमंत्री का दौरा भारत में 9 और 10 सितंबर को होने वाली g20 summit से ठीक तीन दिन पहले हुआ है। रवाना होने से पहले उन्होंने कहा था कि आसियान देशों के साथ जुड़ना भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी का जरूरी हिस्सा है। ASEAN summit का आयोजन 5 सितंबर से 8 सितंबर तक होने जा रहा है।
आसियान में Malaysia, Indonesia, Myanmar, Vietnam, Cambodia, Philippines, Brunei, Thailand, Laos और सिंगापुर शामिल हैं। अब हम बात करेंगे इंडो पैसिफिक फोरम के बारे में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इससे पहले नौ asean summit में हिस्सा ले चुके हैं। इस बार asean summit के दौरान Indonesia ने एक स्पेशल इवेंट रखा है। इसे इंडो पैसिफिक फोरम नाम दिया गया है। इस फोरम के जरिए आसियान देश इंडो पैसिफिक में अपने लक्ष्यों को लेकर राय देंगे। इसमें आसियान देशों की इंडो पैसिफिक में कनेक्टिविटी बढ़ाने को लेकर भी चर्चा की जाएगी। विदेश मंत्रालय के अनुसार 2022 और 23 में भारत और आसियान देशों के बीच 10 लाख करोड़ रुपए का व्यापार हुआ है। इस सम्मेलन में चीन पे भी काफ़ी चर्चा हुई। हाल ही में चीन ने एक नक्शा जारी किया था जिस पर सिर्फ भारत को ही नहीं बल्कि कई आसियान देशों ने भी आपत्ति जताई थी। फिलीपींस, वियतनाम, मलेशिया और ताइवान ने भी चीन के विवादित मैप का विरोध किया। उन्होंने साउथ चाइना सी में चीन के दावे को खारिज कर दिया। फिलीपींस ने इस पर कहा कि चीन को जिम्मेदारी से फैसले लेते हुए अंतर्राष्ट्रीय कानून का पालन करना चाहिए। वहीं मलेशिया ने नक्शे को लेकर डिप्लोमेटिक प्रोटेस्ट दर्ज करवाया। मैप में चीन ने हेनान द्वीप के साउथ में 1500 किलोमीटर तक एक यू शेप की लाइन दिखाई है। ये लाइन वियतनाम, फिलीपींस, ब्रुनेई और Indonesia के एग्जीक्यूटिव इकोनॉमिक जोन से होकर गुजरती है। चीन के इस नए मैप में ज़्यादा ज्योग्राफिकल एरिया को कवर किया गया है। इसमें एक 10 डैश वाली लाइन भी है जिसके ज़रिए चीन ने ताइवान को अपने हिस्से में दिखाया है। ये मैप 1948 में जारी नक्शे की तरह ही है। अब हम बात करेंगे कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप के बारे में। भारत ने पिछले वर्ष ही आसियान देशों के साथ कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप साइन किया है। इसके चलते PM Modi का ये दौरा काफ़ी महत्वपूर्ण भी है। दरअसल व्यापक रणनीतिक साझेदारी के बाद द्विपक्षीय संबंध और मजबूत होते हैं, जिसके तहत रक्षा, आर्थिक और तकनीकी हितों को बढ़ाने के लिए मिलकर काम किया जाता है। इस इलाके में चीन को काउंटर करने के लिए भारत आसियान देशों के साथ संबंधों को मजबूत कर रहा है। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.